नमस्कार दोस्तों, KK Exam Fight में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी सही होंगे। चलिए दोस्तों, आज मैं यूथ कंपटीशन के बुक से soldering and dc theory से कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आया हूं, जो कि हमने पिछली सीरीज में 246 प्रश्न कर लिए। अगर आपने नहीं देखा तो प्लेलिस्ट में जाकर आप देख सकते हैं। चलिए आज इन प्रश्नों को हल करते हैं। दोस्तों आज ये लास्ट पार्ट है, कल से नया चैप्टर शुरुआत होगी। चलिए इन प्रश्नों को शुरू करते हैं। निम्नलिखित कारणों में से किसी एक के कारण जोड़ों के ढीलेपन से बचने के लिए ब्रिटानिया जोड़ को solder करना अनिवार्य है, उस कारण को पहचानें। राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, वातावरण में परिवर्तन और कंपन के कारण। चलिए इसकी व्याख्या देखते हैं। वातावरण में परिवर्तन और कंपन के कारण ब्रिटानिया जोड़ को सोल्ड, solder करना अनिवार्य होता है। इस प्रकार के जोड़ में तारों अथवा केबल के चालकों को एक दूसरे के समांतर व सटा कर रखा जाता है और संपर्कित सिरों को 2 से 3 सेंटीमीटर समकोण पर मोड़ दिया जाता है। अब दोनों तारों पर एक तीसरा तार लपेटकर जोड़ तैयार किया जाता है, जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं। यह जोड़ मजबूत होता है और सिरों पर लाइन का तनन दाब सह सकता है। अगला प्रश्न दोस्तों, यदि तीन प्रतिरोध समांतर में लगे हैं हो तो कुल प्रतिरोध आरटी कितना होगा, यानी टोटल रेजिस्टेंस पूछ रहा आपसे। राइट आंसर दोस्तों option number D, one upon one upon R one plus one upon R two plus one upon R three. एक ये भी फार्मूला होता है one upon R one R T बराबर one upon R one plus one upon R two R dash dash आगे तक। चलिए इसका तो हाल फिलहाल right answer option number D है। अगला प्रश्न है, यदि आई एम्पियर में धारा है और आर ओम में प्रतिरोध है तो टी सेकंड में समय है तो उत्पन्न ऊष्मा दी जाती है। राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, एच बराबर आई स्क्वायर आर टी अपान चार दशमलव एक आठ कैलोरी द्वारा। चलिए इसकी व्याख्या देखते हैं। देखिए दोस्तों, उत्पन्न ऊष्मा एच बराबर ऊष्मा बराबर जो फार्मूला होता है आई स्क्वायर आर टी होता है, जूल में लिखा है, जूल से बदलेंगे कैलोरी में लेकर आएंगे तो एक जूल बराबर जो होता है आपका, एक जूल बराबर एक जूल बराबर वन अपान चार दशमलव एक आठ किलो कैलोरी होता है। दोस्तों इसे कैलोरी से जूल में ले गए तो आपका आ गया उत्पन्न ऊष्मा बराबर आई स्क्वायर आर टी अपान चार दशमलव एक आठ कैलोरी, जहाँ की आई बराबर एम्पियर धारा को प्रदर्शित करता है, आर बराबर रेजिस्टेंस, टी बराबर समय, एक किलो कैलोरी बराबर चार दशमलव एक आठ जूल होता है और एक जूल बराबर वन अपान चार दशमलव एक आठ कैलोरी होता है। चलिए अगला प्रश्न है, तीन ओम, दस ओम और पंद्रह ओम के तीन प्रतिरोधों को तीस तीस वोल्टेज परिपथ में समांतर में जोड़ा गया है तो तीन ओम में प्रवाहित होने वाली धारा का मान ज्ञात करें। दोस्तों प्रतिरोध तीन से होने वाली धारा का मान हमें बताता बना बताना है। तो दोस्तों हमें स, ओ, इसे सभी को जोड़ना सही नहीं है, हम डायरेक्ट ही निकाल लेते हैं एग्जाम में टाइम बचाने के लिए। आई बराबर आपका होता है वी अपान आर, वी का मान तीस दे रखा है, आर का मान हमारा तीन के अकॉर्डिंग निकालना है, तो तीन से तीस को काट देंगे तो आपका दस आ जाएगा, जो कि right answer option number B सही उत्तर है। दोस्तों अगर आप विस्तार से देखना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं वीडियो को रोककर, इसमें बहुत बड़ी व्याख्या दे रखा है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। एक स्थिर धारा का स्रोत एक किलो कैलो एक किलो ओम के लोड पर जीरो दशमलव चार एम्पियर की धारा सप्लाई करता है। यदि लोड को बदलकर सौ ओम कर दिया जाए तब लोड में धारा कितनी होगी? दोस्तों इसका सही उत्तर है, दोस्तों इसमें आर का मान एक किलो ओम दे रखा है और आई का मान जीरो दशमलव चार एम्पियर और सौ ओम बदल कर इसमें सौ ओम कर दिया गया। दोस्तों इसमें धारा निकालनी है हमें, धारा आई बराबर वी अपान आर होता है। वी का मान हमारा कितना रखा है, पहले हम वी का मान निकालेंगे।
दोस्तों इसे 100 ओम कर दिया गया, मतलब 100 के अकॉर्डिंग निकालना है। चलिए इसे व्याख्या से समझते हैं। हाल फिलहाल इसका राइट आंसर तो नहीं 40 मिली एम्पियर है। चलिए देखते हैं। ये देखिए दोस्तों, एक किलो ओम पर धारा, मतलब एक किलो ओम पर जो धारा थी जीरो दशमलव चार एम्पियर थी। इसे किलो को जब ओम में, मतलब किलो को, किलो का मतलब एक हज़ार होता है, एक हज़ार ओम आ गया। फिर एक हज़ार ओम पर धारा जीरो दशमलव चार एम्पियर है, तो आई यानी एक ओम पर धारा, एक ओम पर मतलब एक हज़ार का जीरो दशमलव चार में भाग दे देंगे तो आपका उत्तर आ जाएगा जीरो दशमलव जीरो चार एम्पियर। तो इसे जीरो दशमलव जीरो चार न लिखकर चालीस गुणे दस की घाते तीन एम्पियर लिख सकते हैं, जो कि सौ ओम पर धारा चालीस मिली एम्पियर आ गई है। चलिए अगले प्रश्न पर। एक विद्युत परिपथ में प्रतिरोध पचपन ओम है तथा विद्युत धारा चार एम्पियर की है, तो वोल्टेज विभव क्या होगा? दोस्तों V बराबर I R होता है, आई का मान I R होता है, आई का मान कितना है? आई का मान चार एम्पियर दे रखा है, आर का मान पचपन दे रखा है। गुणा कर लेंगे, पंचों को बीस, पंचों को बीस, दो बाईस, आपका दो सौ बीस सही उत्तर आ जाएगा। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। जब दो पिंड एक को एक दूसरे के साथ रगड़ा जाता है तब, राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, वे समान तथा विपरीत आवेश अर्जित करते हैं। जब दो पिंडों को एक दूसरे के साथ रगड़ा जाता है तब दोनों पिंड एक समान मान का तथा विपरीत ध्रुवता ध्रुवता का आवेश अर्जित करते हैं। जब किसी विषमवाही पदार्थ जैसे कांच, फलालेन या एबोनाइट की छड़ रेशम से रगड़ी जाती है तब यह कागज या अन्य पदार्थ के टुकड़ों को आकर्षित करने लगती है। इसका कारण यह है कि परस्पर रगड़ने की प्रक्रिया में यह पदार्थ धन या ऋण आवेशित हो जाते हैं। यह क्रिया इलेक्ट्रोस्टैटिक कहलाती है। चलिए अगला प्रश्न है, वाट घंटा की इकाई है। राइट आंसर दोस्तों इनमें से तो कोई नहीं दे रखा है। वाट घंटा की जो इकाई इसमें कोई नहीं रख दे रखा है। विद्युत धारा का जो है एम्पियर तथा ऊर्जा की इकाई जो है जूल तथा विभव की इकाई वोल्ट होती है। विभव का वोल्ट, ऊर्जा की जूल और प्रतिरोध रेजिस्टेंस की जो इकाई होती है ओम जो होता है। अगले प्रश्न पर चलते हैं।
किसी धातु के तार का तापमान बढ़ता है जब उसके बीच में विद्युत धारा को प्रवाहित किया जाता है, इसका कारण है। राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, चालन इलेक्ट्रॉनों को धातु के परमाणुओं के साथ जो संघट्ट होता है वह ऊर्जा छोड़ता है जो कि ऊष्मा के रूप में दिखाई पड़ता है। किसी धातु के तार का तापमान बढ़ता है जब उसके बीच से विद्युत धारा प्रवाहित किया जाता है। इसका कारण यह है कि चालन इलेक्ट्रॉनों का धातु परमाणुओं के साथ संघट्ट होता है, वह ऊर्जा छोड़ता है जो कि ऊष्मा के रूप में प्रतीत होता है। अगला प्रश्न है, जुड़े हैं छः ओम के तीन प्रतिरोध प्रतिरोध इस प्रकार जुड़े हैं जिनसे एक त्रिभुज बन गया है, किन्हीं दो कोनों के बीच प्रतिरोध क्या है? दोस्तों इसमें छः त्रिभुज में पहले दो को श्रेणी क्रम में जोड़ लेंगे, छः छः बारह हो जाएगा श्रेणी क्रम में, फिर बारह और छः को समांतर क्रम में जोड़ लेंगे। समांतर क्रम में आप जोड़ना जानते ही हैं। फिर आ जाएगा आपका ऊपर दो बटे बारह, एलसीएम लेंगे तो आपका आ जाएगा छः, छः ओम आपका सही उत्तर है। रुको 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 रुको, सॉरी, छः छः बारह पहले हो गया, बारह आने के बाद इसे समांतर क्रम में जोड़ेंगे प्लस वन अपान छः। दोस्तों ऊपर आ जाएगा तीन, एलसीएम लेने में थोड़ा दिक्कत हो गई, ऊपर आएगा तीन, तीन चौको बारह, आपका चार ओम आपका सही उत्तर आ जाएगा। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर है। अगले प्रश्न पर, नीचे प्रदर्शित परिपथ में ए बी के गिर्द समतुल्य प्रतिरोध है। दोस्तों ए बी पर प्रतिरोध निकालना है। पहले दोस्तों इन्हें समांतर क्रम में जोड़ेंगे, one upon one plus one upon one. दोस्तों वन अपान वन मतलब दो बटे एक, इसे उल्टा करेंगे तो एक बटे दो आ जाएगा, इधर एक बटे दो इसमें भी आएगा, तो फिर इसे सीरीज में जोड़ लेते हैं, एक बटे दो प्लस एक बटे दो। दोस्तों ऊपर आ जाएगा दो, नीचे आ जाएगा दो, दो से दो कट गया, आपको उत्तर आ गया एक ओम, जो कि option number C, option number B में दिया हुआ है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, प्रतिरोध जो कि धारा में के प्रवाहित होने के प्रतिकूल एक गुण है वह निम्न पर निर्भर करता है। राइट आंसर दोस्तों ये सभी पर निर्भर करता है, सामग्री अथवा विशिष्ट प्रतिरोध पर भी, अनुच्छेद परिच्छेद का क्षेत्रफल भी, और इसकी लंबाई और तापमान सभी पर निर्भर करता है। जैसे कि दोस्तों आप फार्मूला से समझ सकते हैं, देखिए दोस्तों, रो आर बराबर रो एल अपान ए लंबाई पर और अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल के अनुक्रमानुपाती होता है, जबकि लंबाई के समानुपाती पर और पदार्थ यानी विशिष्ट प्रतिरोध के समानुपाती होता है। और दोस्तों आर बराबर R zero one plus alpha A T, जहाँ की टी तापमान आर जीरो जीरो डिग्री सेल्सियस पर प्रतिरोध, अल्फा अल्फा बराबर प्रतिरोध ताप गुणांक। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। ए बी के आर पार प्रतिरोध होगा। दोस्तों ये सभी समांतर क्रम में लगे हैं तो आप समांतर क्रम में जोड़ लीजिए। वन अपान दस प्लस वन अपान दस प्लस एक बटे दस, ऊपर आ जाएगा आपका तीन बटे दस, तो फिर इसे पलट लेंगे तो आपका दस बटे तीन आ जाएगा। भाग करेंगे तो तीन दशमलव तीन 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 आपका सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी आ जाएगा। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। तीन प्रतिरोध R one R two R three श्रेणी क्रम में इस प्रकार जुड़े हैं कि आर वन बड़ा है are to से, are to से आर आर टू बड़ा है आर थ्री से, शक्ति व्यय जो हो रही है। राइट आंसर दोस्तों आर वन में अधिकतम शक्ति होगी, आप देख ही रहे हैं सबसे बड़ा आर वन है। चलिए अगले प्रश्न पर, एक तार का प्रतिरोध क्या होगा जिसकी लंबाई 90 मीटर है, अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल एक दशमलव मतलब एक स्क्वायर सेंटीमीटर और विशिष्ट प्रतिरोध एक दशमलव पाँच माइक्रो ओम सेंटीमीटर है। दोस्तों आर बराबर रो एल अपान ए, जहां रो का मान आप दिए आपको दिया हुआ है एक दशमलव पाँच गुणे दस की घाते आठ ओम इंटू मीटर, एल बराबर आपका दिया हुआ है नब्बे, नब्बे दिया हुआ है और अनुप्रस्थ काट का जो क्षेत्रफल है वो एक गुणे दस की घाते चार मीटर स्क्वायर है। फिर दोस्तों इसे हल करेंगे तो आपका इसके मान पर रखकर आप इसे हल करेंगे तो आपका उत्तर आ जाएगा option number B right answer है, जीरो दशमलव जीरो एक तीन पाँच सही उत्तर है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। विद्युत आवेशों के बीच के बल के लिए कूलाम्ब का नियम डैश डैश के का, काफी अनुरूप है। राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर ए न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण नियम।
कूलाम्ब के नियमानुसार दो आवेशों के बीच आकर्षण अथवा प्रतिकर्षण बल उन आवेशों के गुणनफल के अनु समानुपाती होता है तथा उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। दोस्तों जैसा कि F proportional Q one into Q two upon R square, जहाँ कि इस इस प्रकार गुरुत्वाकर्षण नियमानुसार यानी प्रोपोर्शनल हटाएंगे, जी लगाएंगे, जहाँ की जी है गुरुत्वाकर्षण नियतांक और एम वन एम टू जो है, एम वन एम टू जो है दो पिंडों की, दो पिंड है और आर जो है दोनों पिंडों के बीच की दूरी है जो एक दूसरे को आकर्षित कर रहे हैं। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। क्रमशः तीन ओम व छः ओम के दो प्रतिरोध सीरीज में 18 वोल्ट की बैटरी से जुड़े हुए हैं, तो इस सर्किट में गुजरने वाली धारा, दोस्तों धारा निकालना पहले तो इसे सीरीज में जोड़ लेंगे, छः और तीन को सीरीज में जोड़ेंगे तो नौ ओम आ जाएगा, तो आई बराबर वी अपान आर होता है। आर का मान हमने अठारह रख, वी का मान हमने अठारह रखा और आर का मान नौ, इसे हल कर लेंगे तो आपका दो एम्पियर आ जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। जीरो दशमलव तीन एम्पियर की धारा प्रवाहित करने के लिए किसी विद्युत परिपथ में एक सौ ओम प्रतिरोधक की आवश्यकता होती है। इस परिपथ के लिए निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिरोधक उपयुक्त रहेगा? चलिए दोस्तों इसे देखते हैं। राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर डी सौ ओम और नौ व नौ आठ। दोस्तों आई बराबर दिया था जीरो दशमलव तीन एम्पियर, are बराबर सौ ओम दिया था, तो वी बराबर हम निकालेंगे I R, दोनों को गुणा कर देंगे तो आपका तीस वोल्ट आ जाएगा, जहां की P बराबर we square are होता है। अब V का मान हमने रख दिया, डबल स्क्वायर का मतलब डबल होता है, डबल कर दिया, इसे भाग कर दिया तो आपका सौ ओम तो पहले दे रखा था, आपका नौ आठ नौ वाट आ गया। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। किसी परिपथ में श्रेणी क्रम में तीन एक तीन एक समान प्रतिरोध 18 वोल्ट की सप्लाई से जुड़े हैं, जहां धारा का मान एक एम्पियर है, प्रत्येक प्रतिरोध का मान होगा। राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर बी छः ओम। दोस्तों क्या है, किसी परिपथ में श्रेणी क्रम में तीन प्रतिरोध, यानी श्रेणी क्रम में तीन प्रतिरोध माना आर प्रतिरोध जो है आर है, तीनों को श्रेणी क्रम में जोड़ेंगे थ्री आर हो जाएगा। तो फिर दोस्तों हमें प्रतिरोध निकालना, आर बराबर वी अपान आई होता है।
हमने आर का मान थ्री आर रखा जो कि अभी निकालें, वी का मान अठारह, हमें क्या निकालना, प्रतिरोध, आई का मान एक। दोस्तों तीन का अठारह से भाग दे देंगे तो आपका आर बराबर आ जाएगा तीन छः अठारह, यानी आर बराबर छः ओम आपका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। 220 ओम प्रतिरोध की मोटर दो एम्पियर धारा लेती है, इसकी प्रयुक्त वोल्टेज होगी। दोस्तों हमें वोल्टेज निकालना है, V बराबर I R होता है, आई का मान हमने I R होता है, आई का मान हमने रख दिया दो और 220, इसे गुणा कर दिया तो आपका आ जाएगा 440 वोल्ट, जो कि ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है, सही उत्तर है। चलिए अगले प्रश्न पर। दो ओम और तीन ओम के दो दो ओम और तीन ओम के क्रमशः दो तार समांतर क्रम में जोड़े जाते हैं तो उनका परिणामी प्रतिरोध क्या होगा। दोस्तों समांतर क्रम में, समांतर क्रम को आपको मैंने बताते बताते इतना सिखा दिया। चलिए समांतर क्रम में जोड़ लेते हैं। एलसीएम लेंगे, नीचे छः आएगा, नीचे छः आएगा, इसे एलसीएम लेंगे तो दो तीन छः प्लस तीन दूनी छः, ऊपर पाँच आएगा, पाँच बटे छः आ जाएगा। इसे उल्टा कर लेंगे तो आपका छः बटे पाँच आ जाएगा। आप इसे भाग कर देंगे तो पाँच एक पाँच, पाँच दूनी दस, एक दशमलव दो सही उत्तर जो आपका आ जाएगा, एक दशमलव दो, जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है। दोस्तों वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कर दो और अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर कर दो। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में और नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।